Hello everyone, welcome back to our channel. मेरे सारे फ्रेंड्स कैसे हो सब लोग? एकदम मस्त ना? मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली हमेशा स्वस्थ रहे और खूब खुश रहे, बस यही मेरी Abhilasha है। आज का हमारा व्लॉग, आज हमने क्या क्या किया सारा दिन, आइए देखते हैं आज का हमारा व्लॉग।
कल संडे मैंने कोई शूटिंग नहीं करी, ना ब्रेकफास्ट ना लंच ना डिनर, छुट्टी कर ली। <laughs> बहुत थकान थी सैटरडे की, थकान तो मतलब ऐसे बता नहीं सकती। सुबह आँख खुली थी रोज़ के जैसी, वापस से फिर सो गई, फिर सोई तो मतलब सोती रही। और उतना देर से तो मैं कभी उठती भी नहीं, वो भी फ़ोन बजा तब उठी, नहीं तो लोग सोती रहती। आज मंडे है, मॉर्निंग में मौसम कुछ इस तरीके का है, बाहर में हल्का ठंडा, हल्का ठंडा वाला अच्छा लगता है मुझे। गर्मी तो बिल्कुल पसंद नहीं आया, और ठंड रहे पर वो करंट वाली ना लगे, <laughs> मीडियम वाली जो रहती है ना, ऐसे हल्की फुल्की वाली, वो मुझे अच्छी लगती है। क्रिसमस ट्री हमारा जैसा सजाया गया था वैसा का वैसा ही है, बच्चों ने कोई छेड़छाड़ भी नहीं करी। हमारे घर तो चलो बड़े ही हैं, दो छोटे बच्चे भी हैं बिल्डिंग में, उन्होंने भी नहीं कुछ ख़राब किया। ये मूली आई थी पत्तों के साथ, क्योंकि मैं इंतज़ार कर रही थी। मैंने बोला था इस बार कि जब आप मूली लेंगे तो पत्ते भी लीजिएगा, तो गुप्ता जी इस बार याद से पत्ते वाली मूली लाए हैं। तो moolikisabzi बना रही हूँ मैं। बहुत ज़्यादा तो नहीं अच्छी लगती कि बार-बार खाई जाए, पर सीज़न में एक आध बार चीज़ें अच्छी लगती हैं सीज़न वाली। इन दिनों मूली बहुत अच्छी आ रही है, खूब अच्छा पानी वाली, ताज़ी। टमाटर बारीक काटा है मैंने, दो टमाटर, हरी मिर्ची और मूली का छिलका उतार के छोटे पीसेस किए हैं, उनके पत्तों को भी बारीक काटा है। बहुत मोटी डंठल थी वो भले ही हटा ली हैं। और कढ़ाई में सरसों का तेल गरम किया, एक चम्मच जीरा डाला, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाली है। और अब विंडो खोली, क्योंकि जैसे ही छौंक लगाओ तो वो धुआँ जैसा आता है ना। थोड़ी सी हींग भी डाली है और ये दो टमाटर कटे हुए, टमाटर से हल्का सा खट्टापन आएगा तो टेस्टी लगती है सब्जी। हल्दी पाउडर आधा चम्मच डाला है, एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर और आधा चम्मच करीब मैंने लाल मिर्ची भी डाली है। हालांकि हरी मिर्ची डाली है लेकिन डाला लाल मिर्ची भी, और नमक स्वाद के अनुसार डाला है। अब टमाटर जल्दी गल जाएंगे इसीलिए नमक इसी टाइम पर डाला और अच्छे से भून लेना है। थोड़ा तेल ज़्यादा रहे ना इस सब्जी में तो अच्छी लगती है। हरी सब्जियों में वही है ना, थोड़ा सा तेल रहा तो सब्जियां पकती भी अच्छे से, बिना पानी की सब्जियां पकती हैं एक तो, और दूसरा ये कि स्वाद रहता है, थोड़ा चमक रहती है सब्जी में, वरना वो ऐसे उबली उबली सी लगती है क्योंकि पानी भी निकलता है ना हरी सब्जियों में।
और अब मैंने ये कटा हुआ बारीक, ये मूली का सारा पत्ता डाला है, ढेर सारा है। और ये पूरी एक बड़ी सी मूली के टुकड़े डाले हैं छोटे छोटे काटे हैं मैंने। बहुत ताज़ी है और ये बहुत जल्दी पकने वाली सब्ज़ी है। दाल चावल के साथ मूली की ये सूखी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। पराठे के साथ गरम गरम पराठे गरम गरम ये सब्ज़ी नाश्ते में भी बहुत अच्छी लगती है। और अभी विंटर सीज़न में मूली अच्छी आ रही है, वरना तो मूली के क्या हाल होते हैं ना, रूखी सूखी आती हैं और फिर पत्तों के तो बुरे हाल रहते हैं, तब उतना मज़ा नहीं आता। मेरा छोटा भाई है अभिजीत, उसको तो इतनी पसंद है मतलब वो जब हॉस्टल में रहता था तो अगर घर भी आता था तो मम्मी उसके लिए बनाती थी moolikisabzi. और अब आटा गूँथ रही हूँ मैं। आज इस थाली में आटा गूँथने में ऐसा कुछ अलग अलग लग रहा है। कल वाली बड़ी परात जो थी ना, वो मेरी फ्रेंड के घर से ली थी मैंने, कीर्ति की घर से बड़ी वाली थाली परात। <laughs> आज इसमें आटा गूँथा जा रहा है। और आटा अच्छे से मल लिया है मैंने, क्योंकि टाइम नहीं रहता सुबह कि रेस्ट के लिए रख दो आटा ना, गूँथो शुरू हो जाओ, वो बात रहती है। लंच और डिनर में तो चल जाता है कि थोड़ा देर के लिए रख दिया गूँथ के। और अच्छे से मला है मैंने और थोड़ा सा सूखा आटा निकाला है पराठे के लिए। तो यहाँ पर moolikisabzi भी ऑलमोस्ट पक चुकी है। बस उसे हिलाया, थोड़ा सा कलछी से दबाया तो देखा मूली एकदम इजीली कट रही है, मतलब पक गई है। और पानी में ही जो पानी निकला भाप में, उसमें ही पूरी सब्जी पक गई है। देखो मैं बोल रही थी ना तेल के लिए, इसीलिए इसमें तेल तेल दिख नहीं रहा ना। तो मम्मी लोग मेरी बनाती हैं तो उनका ऐसे तेल नज़र आता है, चमकती सब्जी, चमक रहती है ऐसे सब्जी में, तो देख के ही लगता है खाओ, <laughs> उबली उबली से नहीं लगती है। और अब गैस बंद किया है मैंने, सब्जी अच्छे से पक गई है। गरम मसाला मैंने नहीं डाला है, सिर्फ सूखे मसाले डाले हैं। बस अब इस सब्जी को मैं डोंगे में निकाल लूँगी और इसे ढक करके साइड में रख देंगे। फिर उसके बाद पराठे बनाने शुरू। तो सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है। देखो एक मूली और पत्तों में ढेर सारी सब्जी बन जाती है, इसलिए मैंने नाश्ते के टाइम पे बनाया। और जो बचेगी तो दाल चावल दोपहर में बनता ही है, बस दाल चावल सब्जी रोटी के साथ खाने में अच्छी लगेगी। अब पराठे बनाने शुरू। तो परत वाले पराठे बना रही हूँ मैं, गरम गरम पराठे। शुभी शुभम तो इतनी जल्दी सुबह से नहीं खाना चाहता है, लेकिन शुभी अपने पापा के साथ ही उसी टाइम पे ही खाती है नाश्ते के लिए। और मैं, हम तीन लोग। और रोटियां भी नहीं सेकूंगी, जब खाने की बारी होती है तभी खाया जाता है। तो बस ये पराठे सेक रही हूँ मैं। तो मतलब नाश्ते में मूली की। और जो हमारी फ्रेंड बुरहानपुर से आई हुई थी शालिनी भाभी, वो लोग आज वापस जाने वाले हैं। तो सबके घर एक एक बार मिलना भी हो गया है, बहुत अच्छा लगा उनका आना और सभी लोग बहुत खुश हैं। भाभी को तो जाने का दिल नहीं कर रहा और हम लोग भी नहीं चाह रहे हैं कि वो जाएं, एक दो दिन और रुक जाती हैं, लेकिन सब वही ड्यूटी की वजह से फंसे हुए हैं, सब लोग बंधे हुए। और हम लोग जानते हैं एक दूसरे की परेशानी, क्योंकि जिस पोस्ट में ये लोग हैं तो बिल्कुल भी छुट्टी नहीं मिलती है।
गुप्ता जी जब पीडब्ल्यू आए थे ना पाचोरा में तो मतलब किसी भी वक्त फ़ोन, किसी भी टाइम फ़ोन, चौबीसों घंटे फ़ोन, और वो जो हालत थी ना, उसको ही देख देख के हम लोग परेशान थे और वो भी परेशान हो गए थे। इसलिए जब अभी हम लोग आए ना भुसावल तो उन्होंने रिक्वेस्ट डाली थी यहाँ पर ट्रेनिंग सेंटर में, इंस्ट्रक्टर है ना इस टाइम पे वो। और जब पाचोरा में थे तो पीडब्ल्यू आई थे वही ट्रैक मेंटेनेंस में, जैसे वो जो भाभी लोग अभी आए हैं बुरहानपुर से। तो मतलब दो दिन की छुट्टी बहुत बड़ी बात है, मिलती ही नहीं छुट्टी। घर चले जाओ वहीं को फ़ोन बज जाए, वापस आना है, ये करना है, वो करना है, दिन रात फ़ोन में पोजीशन देना वेना। चलो ठीक है, गैंगमैन रहते हैं उनके अंडर में, लेकिन कोई मतलब नहीं, सारा दिन सर दर्द, ना दिन छुट्टी ना रात छुट्टी, चैन ही नहीं रहता। वही छोड़ छाड़। और जब नाश्ता हो गया तो सुबह फ़ोन में बात हुई थी हमारी कि भाभी आज जाने वाली हैं, तो लंच में हम लोग फिर इनके पास ही आए। तो दोनों बच्चों को लेके आज मैं काफ़ी टाइम बाद स्कूटर में आई हूँ, शुभी और शुभम, क्योंकि देखो जब भी मैं अब भुसावल में निकलती हूँ तो शुभी और मैं रहते हैं मेरी वैगो में, शुभम अपने पापा के साथ बाइक में होता है, ठीक है। अब भुसावल आए ये तीसरा साल है शायद, और हम तीनों लोग आज पहली बार <laughs> स्कूटर में निकले हैं। और आज जैसे ही घर से निकले तो मैंने पर्स जो उठाया, उस पर्स में मेरे वो वाला ड्राइविंग लाइसेंस नहीं था, तो दो सौ रुपये की चपत लगी। उसके बाद <laughs> उनके घर पहुँचे हम लोग, और मुझे हमेशा टोका जाता है कि ड्राइविंग लाइसेंस अपना पर्स में रखा करो, पर जो हम लोग के साथ होता है कभी कोई दूसरा पर्स लिया कोई दूसरा, तो हुई गलती। एक बार जो गलती होती है तो फिर आगे के लिए हमेशा याद रहता है, तो अब आज के बाद याद रहेगा, है ना। पनिशमेंट भी बहुत ज़रूरी होती है। अभी तक हल्के से लेती थी मैं, जब भी मुझे टोकते थे कि मीनू तुम अपना ड्राइविंग लाइसेंस रख लो, तो हाँ रख लेंगे, रखा है, और किस पर्स में रखा है, तीन चार तो रहते हैं, अब जो उठाया किसी एक में नहीं है। और बस आ गए हम लोग, इनके घर में हैं सब लोग, सोनवाने भाभी के घर में। आज यहाँ पर सब लंच टाइम पे हैं, तो सब साथ में ही खाना होगा और फिर वो लोग निकल जाएंगे, शालिनी भाभी लोग। और ये इनकी छोटी बेटी है और मोती है इनका डॉगी, भैया लोग बैठे हैं और राजीव भैया, मतलब ये लोग रुके कहीं और थे, पांच लोग थे ना हम लोग उस दिन, तो आए थे किसी और के घर, फिर हम लोग के यहाँ जैसे मिलने आए वैसे ही आज यहाँ पे आए। फिर ये था कि खाने के बाद निकलेंगे वो लोग। ये है रेलवे क्वार्टर, देखो बहुत मेंटेन करने पड़ते हैं, जो भी आता है उसका यही कहना, अब हमने ये करवाया था, मतलब पहले ऐसा था वैसा था, जो रहता है अपने हिसाब से सुविधा से थोड़ा बनवाना पड़ता है। इनका घर इस तरीके का है पूरा, और जितने बड़े घर रेलवे में होते हैं ना, रेलवे हाउस, उतने आपको प्राइवेट में मिल ही नहीं सकते, सपने जैसा है। मतलब हम लोग अगर बात करते हैं तो हम लोग यही बात करते हैं कि चाहे बाहर में और कितनी भी फैसिलिटीज़ मिल जाएं, लेकिन रेलवे क्वार्टर की ये जो चीज़ होती है ना, स्पेस, ये हमेशा याद रहेगा। हमें आज भी पाचोरा याद आता है। <laughs> मतलब इतना बड़ा बंगला था कि एफ फोर था हमारा, बड़े बड़े थे अंग्रेज़ों के ज़माने वाले। मतलब दो रूम, ये टू बी एच के में जो हमारे दो कमरे और एक हॉल और एक किचन है ना, ये कोना वो कोने से लेके एक रूम था। तो ये भाभी के यहाँ बन रहा है बाजरे की भाकरी, चावल, दाल और आलू गोभी की सूखी सब्जी। तो ये जो उनके यहाँ काम करती हैं, उनकी मेड हैं, उन्होंने बनाया है, ये महाराष्ट्रियन है। तो उनके देखो हाथों में परफेक्शन, कितनी मस्त उन्होंने भाकरी बनाई है। एकदम से मुझे लगा चावल तो पक ही रहा था और दाल भाभी चढ़ाने वाले थे, सब्जी बननी है। मैं सोची शूटिंग तो आज रेसिपी एसिपी का बिल्कुल भी लेना ही नहीं है, बस हाँ खा रहे हैं इतना ही दिखाऊंगी। एकदम से जैसे मेरी नज़र गई, क्या गजब भाकरी बनाया, देखो ज़रा साइज़ देखो, तवा जितना है उतनी बड़ी भाकरी, और एक एक रोटी के लिए वो उतना उतना आटा गूंथ रही थी। हम लोग कैसे पूरा गूंथ लेते हैं ढेर भर, ये लोग ना जैसे अभी एक भाकरी बनानी है, डब्बा बगल में रखा है, उन्होंने निकाली दो तीन मुट्ठी आटा ज्वार का या बाजरे का, हाँ बाजरे का, और उसी में डाला उन्होंने पानी, आटा गूंथा गीला गीला, और फटफट से उन्होंने थप थप करके परात में पूरी रोटी बनाई। और तो भाभी कहती है मत लो, हमारा <laughs> किचन अच्छा नहीं है। तो यार गवर्नमेंट क्वार्टर में ऐसा ही, हमारा पाचोरा में बाहर से कितना सुंदर था ना, अंदर इतना खजहा था कि ऊपर से जो थे ना गिलहरियाँ टपकती थी। हाँ सच में, ऐसे झोपड़ी जैसे आकार होते हैं ना जो बंगले अंग्रेजों के ज़माने की हवेलियाँ रेलवे क्वार्टर में, मैंने तो लटकता हुआ सांप तक देखा है ऊपर से, क्योंकि वो चढ़ जाते हैं ऊपर और वो इतने छेद छेद होते हैं, इनका तो फिर भी पूरा <laughs> स्लैब था। हम तो जा रहे हैं, हमने तो मतलब कितने देखे हैं नेवले सांप, गिलहरियाँ ऐसे बेड में टपाक से गिरी <laughs> ऐसे ऐसे। तो मैं उनसे कहती आप ना सोचो, सबको पता है सरकारी क्वार्टर ऐसे ही होते हैं, अपने खुद के घरों की बात ही अलग है। शालिनी भाभी बोली मेरा लो देखो मैं रोटी बना रही।
पता है बना बनाया खाना मिलता है और जो चाट पोंछ कर मैंने उंगली चाट चाट के दाल चावल और आलू गोभी की सब्ज़ी मैश करके खाया ना, मज़ा आ गया। मतलब बना बनाया खाना थाली मिल जाए ना तो वो सुख कुछ अलग ही होता है। महीनों बीत जाते हैं ना, हमें तो कहीं जाना ही नहीं होता। हमें तो चाय भी मतलब दुर्लभ है कि बाहर की कहीं या किसी दूसरे के हाथ की मिल जाए, रेयर। तो कहीं जाना आना नहीं होता मेरा इसलिए। तो मैं घर आई बच्चों को छोड़ के, क्योंकि ये बालकनी जो हमारी बेडरूम वाली बालकनी है, जो हमेशा लोग कहते हैं यहाँ वो वॉशिंग मशीन जहाँ रखी है, यहाँ पर ना कबूतर खाना हो रखा है। कबूतरों ने इस कदर आतंक मचा रखा है कि मैंने तो उसको मतलब खोलना ही बंद कर दिया दरवाज़ा। तो अब अति हो गई थी, तो यहाँ पर ना जाली लगवाना चाह रहे हैं क्योंकि हमको दिक्कत हो रही है, नहीं रह पाएँगे। क्योंकि कपड़ा पैक कर लिया चलो ठीक है, वो कपड़े के अंदर से घुस घुस के चले आ रहे हैं। बहुत बुरे हाल, उनके गुटर गूं शुरू रहता है दिन रात। तो वही काम वाम हो रहा है। तो इसके लिए मैं बच्चों को छोड़ के फिर यहाँ आई, फिर ये सब जितना इन्होंने किया उसके बाद वापस गई। बच्चे तब तक खेल रहे थे, यानी कि जो नीतू भाभी हैं, तीसरे नंबर तीसरी वाली भाभी ना, दो घर दिखाए ना मैंने, तो ये अब इनका ये वाला लॉन है, इनका घर आए हम लोग। चाय फिर यहाँ पी गई और बच्चे यहाँ खेल रहे थे।
नहीं लिया मैंने चाय वाय का। अब जैसे जाओ कोई चाय पीना है फिर शूटिंग शुरू करो, अजीब भी लगता है ना, कहीं बाहर जाते हैं तो मुझे दस बार तो सोचना पड़ता है कि शूटिंग करें कि नहीं करें। तो बच्चों के घर, बच्चों का ही ले लिया मैंने, बच्चे बाहर खेल रहे हैं। ये नीतू भाभी का घर है और जहाँ मैं और बैठे थे शालिनी भाभी, वाइट झूला था वो कल्पना भाभी के घर का था। तो यहाँ चाय पी गई। इसके बाद उनकी जाने का टाइम हो चुका था, तैयारी थी बिल्कुल लास्ट टाइम पे ही भाभी ने फ़ोन किया कि हम लोग निकल रहे हैं तो आ जाओ आप। फिर मैं आई, वो लोग चले गए, यानी बुरहानपुर वाली फैमिली चली गई। अब हम लोग आए ही हैं रेलवे क्वार्टर में, तो ये हुआ कि चलो अब सीधे शाम में क्लब जाएंगे, उसके बाद ही फिर सीधा घर पहुंचेंगे। तो हम लोगों की पंचायत <laughs> ख़त्म कहाँ होने वाली है। फिर बैठ गए हम लोग दरबार करने। और ये कल्पना भाभी, ये सोनमणि भाभी या सारिका भाभी और मैं और शुभी और उनकी बेटी, इन लोग की बड़ी पटती है। शुभम उनके छोटू के साथ था खेलने में। और बस यही इंतज़ार कर रहे थे कि अब थोड़ी देर हो जाए फिर क्लब जाएंगे, वहाँ पे थोड़ा बहुत एंजॉय किया जाएगा। आज का दिन कुछ इसी तरीके का रहेगा। लेकिन हाँ, दौड़ भाग हो गई, दोपहर में जाना फिर आना और फिर और इतने मज़े से हम लोग बैठ के बातें कर रहे हैं ना, और जिस समय मोबाइल में जो देख रहे थे स्टेटस वगैरह मगन हम लोग, और नीचे से इनका ये जेरी है, जेरी आया, उसने मेरी चुन्नी खींची। <laughs> मेरी जॉर्ज शिफॉन की बड़ी फेवरेट वाली चुन्नी थी जो मैंने अभी डाली थी, वो उसने दांतों से जो पकड़ के किया, उसको हम लोगों ने कहा छोड़ो छोड़ो छोड़ो, तो क्या फिर सीधे एक चीरा लगा। <laughs> और उसके बाद ये जेरी क्यूट सा है, इतना प्यारा है। देखो भाभी जब भी इसको गोद में लेती तो मैं तो इनसे कहती हूँ आपका जेरी भी क्यूट है और आप भी क्यूट हो, कितनी प्यारी। और वैसी फेस <laughs> इसका बहुत प्यारा है। फिर हम लोग आ गए क्लब में, और ये क्लब हाउस एक दिन दिखाया था ना शायद मैंने, सन्नाटा एकदम सफाचट सन्नाटा, शायद थोड़े से थोड़े बहुत ही लोग थे। और जैसे ही हम लोग अंदर आए बस फिर हम लोगों ने थोड़ी देर खेला कूदा। मुझे तो ज़्यादा प्रैक्टिस है नहीं, मैंने बताया था ना एक दिन, सालों बाद तो मैंने <laughs> टैब ये खेला बैडमिंटन। तो अभी आज दूसरा तीसरी बार ही शायद आए हैं हम लोग। तो भाभी लोग तो एक्सपर्ट हैं, डेली वो लोग आते हैं, बच्चे भी आते हैं, क्योंकि ये सब उसी कॉलोनी में रहे तो वहीं के वहीं चले गए। मेरी तो शाम को जो शूटिंग शुरू होती है छः बजे से जो मैं शुरू करती हूँ, तो देखो कैसे नौ साढ़े नौ बजते हैं, दस तो बज ही जाते हैं, नहीं तो साढ़े नौ तो हर हाल में। अब क्या जाऊँ, मतलब बहुत दूर नहीं है लेकिन दूर ही, ही कहलाएगी ना। <coughs> और बिल्कुल पास भी नहीं है कि भाई रोज़ चले आओ, ऐसा मतलब एक्सप्लेन कर रही हूँ मैं। तो आज आए हैं।
टी शर्ट और हाफ़ पैंट पहनी है। इसका नाम है शर्वनी। बहुत ही प्यारी बच्ची है, बहुत क्यूट है, बहुत ही अच्छा खेलती है, मास्टर है वो। मतलब यहाँ तो क्लब में सब उस, उसको बहुत पसंद करते हैं, सबकी फेवरेट है, बहुत अच्छा खेलती है वो। बच्चों की प्रैक्टिस डेली वही काम करते हैं तो बच्चों और इंटरेस्ट है, ये भी होता है ना बच्चों में। और ये शुभी और भाभी की छोटी बेटी, अब ये लोग खेल रहे हैं, थोड़ी देर दोनों भाभी लोगों ने साथ में खेला और थोड़ी देर हमने टाइम पास किया। मतलब टाइम पास इसलिए कि हमें इतना अच्छे से नहीं आता ना, इसलिए उन जो जो हमारे साथ खेलेगा उसके लिए तो थोड़ी बहुत ये है कि हाँ मज़ा नहीं आएगा। और बेटी, भाभी की बड़ी बेटी है ना, वो जिम करती है डेली, बस हफ़्ते में एक ही दिन छुट्टी लेती है। तो जहाँ जहाँ पर ये खेल रहे हैं बैडमिंटन, सामने दिख रहा है एक हॉल, वहाँ अंदर जिम है। बहुत बढ़िया है, जो आ सके मतलब जिनका डेली हो वर्कआउट तो बहुत अच्छा है ना, कितना और ये है जिम। पहले किसी दूसरी जगह था, अभी यहाँ पर किया गया है। और यहाँ पर काफ़ी मशीनें हैं वैसे, सब कुछ है लगभग। और जो बता रही थी मैं, रिया और टीना, ये दोनों बेटियाँ हैं सोनवनी भाभी की, बहुत प्यारी हैं। जो बड़ी बेटी है इनकी, तो जब ये हुई थी ना छोटी बड़ी वाली बेटी, तब हम लोग मनमाड में जो मैं बोल रही थी कि हम लोग मनमाड जाते थे, तब बहुत छोटी सी थी, तब देखा था मैंने। उसके बाद अब देखा तो बिल्कुल सोचो बच्चे बड़े हो जाते हैं, कैसे वक्त बीत जाता है। और बेटियाँ खासकर बड़ी हुई मतलब एक दोस्त जैसी हो जाती हैं। मैं उसके साथ थी, वो पूरा मुझे बता रही थी कैसे करना है आंटी, कैसे करो। इतना अच्छा लगता है ना, लड़कियाँ होनी चाहिए यार। देखो बड़ी हो गई ना तो बेस्ट फ्रेंड बन जाती हैं। कोई हम लोगों को उनसे सीखना है या हमें, हम कुछ भी हमें नहीं आता है तो तुरंत बताती हैं, जैसे ना लड़कियों के अंदर ये चीज़ होती है। तो इतनी प्यारी है बड़ी बेटी। और जब वो मेरे से बात कर रही है, मैं मैं बस उसका चेहरा ही देखे जा रही हूँ। उसका फेस बिल्कुल आज भी वैसा ही है जैसा मैंने देखा था। और बहुत छोटी सी थी, झूले में लेटी रहती थी वो। <laughs> और अब वो बता रही वो सारे जिम करती है, डेली आती है वो जिम में, यहाँ पर शाम से आ जाती है और फिर रात में जाती है, पापा के साथ लौटती है। और सारी जितनी भी मशीन रखी है ना सब करती है वो, उसको सब आता है। तो वो मुझे बता रही थी ऐसे करिए वैसे करिए, वही तो मेरी शूटिंग ले रही थी। और पूछने लगी कि आप रेसिपीज़ क्यों नहीं बनाती हैं, आप व्लॉग्स में इतनी मेहनत होती है, dailyvlog में सारा सारा दिन लग जाता है। तो फिर मैं उसको बता रही थी कि पहले मैं जब चैनल शुरू किया तब मैं रेसिपीज़ ही बनाती थी, लेकिन फिर मेरे जो व्यूवर्स हैं उनकी रिक्वेस्ट थी कि आप dailyvlogs बनाया करो, तब फिर मैं रूटीन बनाने लगी।
डेली। तो कहने लगी अच्छा ठीक है, इस तरीके से करते हैं कि मैं आपसे पूछूँगी यही बात, फिर आप बताना तो आपके व्यूवर्स सुनेंगे। तो मैंने कहा ठीक है। तो साउंड की प्रॉब्लम जैसे फिर वो स्लो आ रहा था, फिर वही सब लोग कहेंगे कि आवाज़ नहीं सुनाई दे रही, तो फिर मैंने वॉइस ओवर किया इस बात को और फिर एक एक करके सारी मशीनों में वो मुझे बताती जाती, ऐसे करिए ऐसे करिए, तो मैं वैसे वैसे ट्राई कर रही थी। ज़्यादा देर जिस चीज़ में दिक्कत हो रही तो बोल रही थी मत करिए, फिर आपको तकलीफ़ होगी, क्योंकि मैं तो रोज़ आती नहीं ना, कभी करती नहीं, और वो तो रोज़ यही करती है। थोड़ी देर शुभी ऐसे कर रही थी तो उसको भी पीछे से हम लोगों ने शूट किया। शुभम तो पकड़ में नहीं आता, जैसे ही <laughs> शुभम की ओर कैमरा किया तो शुभम शर्माना शुरू, फिर तुरंत हट गए। और ये देखो ये बच्चों का खेल। और टीना, रिया और हम, मैं और शुभी शुभम थे ही, शर्वरी भी आई थोड़ी देर, उसको भी हम लोग मतलब बातें कर रहे थे, मज़े कर रहे थे। और दोनों भाभी लोग बाहर बैडमिंटन खेल रही हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर टाइम स्पेंड किया। शाम में मतलब वो लोग तो डेली आते हैं, पर मैं रोज़ काम काम <laughs> अब कोई काम शुरू किया है तो उसे छोड़ भी नहीं सकती ना, वो चीज़ है। अब मानो ना भी करूँ रोज़ तो भी वही दिक्कत है ना। आ, कैसे कैसे बीच बीच में तो स्किप होता ही है, एक दो दिन तो गोला मारती ही हूँ मैं <laughs> काम से, शूटिंग से। और बस इस तरीके से अच्छा लग रहा है जब ये सब करो तो ऐसा लगता है कि थोड़ा वक्त निकालना चाहिए ना, करना चाहिए। अब अगर देखो रेलवे क्वार्टर में आ गए, पास में रहेगा तो कर सकते हैं, पर रेलवे क्वार्टर में मेरी शूटिंग की दिक्कत हो जाएगी। ओम भी यही बोल रहे थे, देखो क्वार्टर तो मिल जाएगा, एप्लीकेशन डालेंगे मिलेगा, तो जो खाली होगा, अगर नहीं है थोड़ा बहुत दिक्कत तो मेंटेन भी कराना होगा, क्योंकि पूरी तरीके से हर क्वार्टर मेंटेन नहीं रहते हैं ना। लेकिन किचन तो पक्का से है कि जैसे अब हमारे यहाँ डे लाइट आती है, इफेक्ट देख रहे हो, ओपन एरिया है, वो चीज़ें नहीं मिलेंगी। हम तो देख चुके हैं ना, दड़बे जैसे मिलेंगे किचन रसोई, वो अंग्रेजों के <laughs> ज़माने की हवेली और जोधाबाई पैलेस वाले बाथरूम, ऐसे वाले हमने देखे हैं। अब चलो यहाँ भुसावल थोड़ा ज़्यादा अच्छे क्वार्टर हैं तो अच्छे मेंटेन हैं, लेकिन शूटिंग में दिन भर लॉन में तो नहीं बैठे रहेंगे ना, आज घर के अंदर का नहीं हो पाएगा मेरे से। और यहाँ जो कल्पना भाभी है उनका बेटा अंशु बड़ा है, वो यहाँ पर वॉलीबॉल खेल रहे हैं, सब जेंट्स यहीं खेलते हैं बाहर में, तो वो सब भी खेल रहे हैं। जैसे जैसे अंधेरा हो रहा है फिर ये हुआ कि घर जाया जाए, फिर खाना पीना रात का शुरू होगा। वही शूटिंग तो नहीं करने वाली थी लेकिन खाना <laughs> बनाने वाला काम तो हो गई ना, तो बस ये था कि टाइम से घर पहुँच जाएं। तो बच्चों को लेकर के आई थी मैं, सुबह में छोड़ गई थी जो बताया था, दोपहर में मैं गई फिर वापस आई। और अब मैंने भाभी से कहा कि चलो अब आज का डे यहीं पे ही ख़त्म करते हैं, सब लोग बाय करो, तो आज का हम लोग शूटिंग यहीं पे ख़त्म करना चाहते हैं, आज का व्लॉग। बस फिर सीधे मैं दोनों बच्चों को लेके घर गई, फिर खाना बनाया गया।
और खाना वाना हुआ, शूटिंग अब कल की शुरू होगी। <laughs> फिर शुरू वही BREAKFAST LUNCH DINNER। फिर जब कभी टाइम मिलेगा ऐसे सैटरडे संडे में वीकेंड में आने की कोशिश करूँगी मैं, थोड़ा एंजॉय करेंगे हम लोग। बाय बाय, थैंक यू। और पता है मैंने <laughs> दोपहर में जब बच्चों को छोड़ के गई थी ना, तभी मैंने ड्राइविंग लाइसेंस डाल लिया था। <laughs> अब हमेशा रहेगा।